Hello everyone, welcome back to English Rank channel. जिसे नौकरी करनी है करे, जिसे कुछ कहना है कहे, जिसे खाना हो वह खा सकता है और जिसे आराम करना है आराम करे। अक्सर हम अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में कुछ इसी तरह के हिंदी वाक्यों को बोलते और सुनते भी हैं। इस तरह के हिंदी सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोला जाए समझते हैं। फ्रेंड्स, जब आप कहना चाहते हो कि कोई व्यक्ति किसी काम को करना चाहता है, करे या कर सकता है, इसी बात को इंग्लिश में बोलने के लिए यूज़ करेंगे one who wants to. One who wants to, जो कोई चाहता है। सेंटेंस स्ट्रक्चर को समझते हैं। आप सेंटेंस को स्टार्ट करेंगे वन हु वांट्स टू। इसके बाद आपको सेंटेंस की मेन वर्ब, एक्शन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ करना है। जैसे जिसको आना है आए, आना एक वर्ब है, उसकी फर्स्ट फॉर्म को यूज़ करेंगे। इसके बाद आप यूज़ करेंगे कैन। इसके बाद आपको अगेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को रिपीट करना है। अब एक हिंदी के एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं कि सेंटेंस को इंग्लिश में कैसे फ्रेम करेंगे। आपके सामने हिंदी में एग्जाम्पल है, जिसे नौकरी करनी है करे या जो कोई नौकरी करना चाहता है कर सकता है। इंग्लिश में सेंटेंस होगा one who wants to do the job can do. One who wants to do the job can do. Now let's see more examples. जिसे आराम करना है आराम करे। One who wants to take rest can take rest. One who wants to take rest can take rest. जिसे खाना हो वह खा सकता है। One who wants to eat can eat. One who wants to eat can eat. जिसे कुछ कहना है कहे। One who wants to say something can say. One who wants to say something can say. तो फ्रेंड्स, अब आपके लिए सिंपल प्रैक्टिस सेंटेंस है, जिसे इंग्लिश सीखनी है सीख सकता है। आप इस सेंटेंस को इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे, आप अपने आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। Keep learning and thanks for watching.